Subjected का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Subjected का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो जिसे सब्जेक्ट किया गया हो या जो सब्जेक्ट किया जा चुका हो उसे हम एडजेक्टिव के रूप में Subjected कह सकते हैं। इसके अलावा Subjected जो है वो सब्जेक्ट का past tense और पास्ट पार्टिसिपल होता है, यानी कि सब्जेक्ट की ही सेकंड और थर्ड फॉर्म होती है Subjected. और सब्जेक्ट का अर्थ होता है विवश करना, यानी कि मजबूर करना, अधीन करना, हराना, शासित करना, वश में करना या प्रकाश में लाना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि मैंने आपका बैग आपके ड्राइवर के अधीन कर दिया है, तो आप कहेंगे I have subjected your bag to your driver, I have subjected your bag to your driver. या अगर आप ये कहना चाहें कि कैदी को व्यवस्थित यातना के अधीन किया गया था, तो आप कहेंगे the prisoner was subjected to systematic torture, the prisoner was subjected to systematic torture.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।